ओडिशा के बालासोर जिले के बहानगा बाजार स्टेशन के पास शुक्रवार की शाम करीब सात बजे तीन ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी। देश के सबसे भीषण रेल हादसे में से एक इस दुर्घटना में दो सौ अट्ठासी लोगों की मौत हो गई और 1100 से अधिक घायल हो गए। वहीं इस दुर्घटना में बिहार के भी कई लोग शिकार हुए हैं। इस हादसे में बिहार के प्रभावित लोगों को लेकर आपदा प्रबंधन विभाग ने बुधवार को एक ट्वीट किया है। आपदा प्रबंधन विभाग के अनुसार इस दुर्घटना में बिहार के 43 लोगों की मौत हुई है, सैंतालीस लोग घायल हुए हैं और 18 लोग अभी भी लापता हैं। बिहार आपदा प्रबंधन विभाग ने ट्वीट कर जानकारी दी कि 7 मई सुबह 8 बजे तक ओडिशा के बालासोर में हुई दुर्घटना में अब तक बिहार के 43 लोगों की मौत की सूचना है। वहीं इसके साथ ही आपदा विभाग ने लोगों की मदद के लिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया है, जिस पर संपर्क कर पीड़ित परिवार इस दुर्घटना से संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकता है। गौरतलब है कि बालासोर में बहानगा बाजार रेलवे स्टेशन के पास शुक्रवार की शाम करीब सात बजे कोरोमंडल एक्सप्रेस मुख्य लाइन के बजाय लूप लाइन में प्रवेश करने के बाद वहां खड़ी एक मालगाड़ी से टकरा गई थी। इस हादसे की चपेट में बेंगलुरु हावड़ा सुपरफास्ट एक्सप्रेस भी आ गई थी। इस दुर्घटना में कम से कम दो सौ अट्ठासी लोगों की मौत हुई है, 1100 से अधिक लोग घायल हुए हैं। वहीं इस दुर्घटना को लेकर बीजेपी की केंद्र सरकार विपक्ष के निशाने पर आ गई है। कांग्रेस रेल मंत्री से इस्तीफे की मांग कर रही है। वहीं रेलवे बोर्ड ने बालासोर रेल दुर्घटना की सीबीआई जांच की सिफारिश की है। इस फैसले पर विपक्ष सरकार पर निशाना साध रहा है। हालांकि सीबीआई जांच शुरू कर दी गई है। सीबीआई ने घटनास्थल का दौरा किया और तमाम साक्ष्य को जुटाने की कोशिश की है। देखना होगा कि इस पूरे सीबीआई जांच मामले के बाद क्या कुछ नतीजे निकल कर आते हैं।